दोस्तों बात करते हैं इन्फोसिस के बारे में। देखिए लगातार अच्छा खासा मोमेंटम आपको इन्फोसिस कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। बिजनेस लगातार मजबूत होता हुआ नजर आ रहा है और अगर शेयर की भी बात करते हैं तो शेयर के अंदर भी अच्छे खासे ऊपर की तरफ लेवल देखने को मिल रहे हैं। आज के दिन बताना चाहूँगा कि बड़ा एक्शन हमें इन्फोसिस के अंदर देखने को मिला और लगभग सात लाख करोड़ का मार्केट वैल्यू इस कंपनी का हो चुका है। तो यहाँ पे चौथी भारतीय कंपनी ये बनती हुई नजर आ रही है। ओवरऑल अच्छा खासा एक्शन आपको इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रहा है। अब देखिए सबसे बड़ी समस्या ये है कि जिस तरीके की कंपनी है और अच्छा खासा रुझान भी इस कंपनी के अंदर हम लोग को लगातार देखने को मिल रहा है। शेयर प्राइस लगातार ऊपर की तरफ मूव करता हुआ नजर आ रहा है, लेकिन काफ़ी सारे दिग्गज अभी भी मुझे ऐसा लगता है कि डीएचएफएल जैसी कंपनियों के अंदर पड़े हुए हैं और वहाँ उम्मीद कर रहे हैं कि अच्छे खासे कई गुना हमारा पैसा बनता हुआ नजर आए। तो देखिए मैं कहना यही चाहूँगा कि इसके अंदर अगर आप ज़्यादा नहीं खरीद सकते हैं तो एक शेयर भी खरीदने में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओवरऑल जिस तरीके की कंपनी है अच्छा खासा रुझान लगातार इसके अंदर हम लोग को यहाँ पे देखने को मिलता ही रहता है। देखिए हर गिरावट के अंदर हमें इस कंपनी के अंदर खरीदारी करनी चाहिए, क्योंकि अगर पिछले कई साल उठाकर देखेंगे तो बिजनेस के अंदर लगातार ग्रोथ हो रही है। तो उम्मीद यही कर सकते हैं कि शेयर के अंदर भी हम लोग को इसी तरीके से आगे मोमेंटम देखने को मिलता रहे। अब देखिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि लगभग सात लाख करोड़ का मार्केट वैल्यू जो है ये पार करती हुई नजर आ रही है। अच्छी खासी तेजी जो है आपको स्टॉक के अंदर आज भी देखने को मिली। अब अगर इसी क्रम में बाकी जो बाकी की जो कंपनी है, रिलायंस इंडस्ट्री सात लाख करोड़ का मार्केट वैल्यू पार कर चुकी है। टीसीएस की बात करते हैं तो ये भी पार कर चुकी है। एचडीएफसी बैंक जो है ये भी पार कर चुकी है। तो यहाँ पे चौथी बड़ी कंपनी यहाँ पे बनती हुई नजर आ रही है लगभग सात लाख करोड़ का मार्केट वैल्यू पार करने के लिए। अब देखिए सात लाख करोड़ क्रॉस किया है तो इसके पीछे सबसे बड़ा जो हमें हाथ देखने को मिल रहा है वो किसका है, तो वो नॉर्मल सी बात है, आम निवेशकों का है, पैसा उसके अंदर आया है, बड़े बड़े दिग्गजों ने उसके कंपनी के अंदर निवेश किया है। तो जब दिग्गज निवेश करते हुए नजर आ रहे हैं और बड़े बड़े जो प्रमोटर्स हैं, एफ I S हैं, डी I S हैं, वो इसके अंदर निवेश करते हुए नजर आ रहे हैं, तो देखिए हमें भी कुछ ना कुछ क्वांटिटी इसके अंदर इसके अंदर होल्ड कर लेनी चाहिए। मैं ज़्यादा नहीं कह रहा हूँ कि कुछ ना कुछ तो इसके अंदर अपना डाल के छोड़ना ही चाहिए। अब देखिए आगे मैं आपको बताना चाहूँगा कि इन्फोसिस के अंदर आज एक बड़ा एक्शन, बड़ा मूव देखने को मिला और ऑल टाइम हाई सोलह सौ अट्ठावन रुपये का यहाँ पे टच करता हुआ नजर आया है। लगभग एक दशमलव छः पाँच परसेंट की बढ़त हमें स्टॉक के अंदर देखने को मिल चुकी है। इन्फोसिस शेयर की बात करते हैं तो पाँच दिन का मूविंग एवरेज, बीस दिन का moving average, fifty days, hundred days, two hundred days, सारे मूविंग एवरेज से इस समय हम लोग को ऊपर की तरफ जो है कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। अब देखिए स्टॉक के अंदर आज अच्छी खासी रैली आपको देखने को मिल चुकी है। हायर की बात करते हैं तो सोलह सौ चौवन का लेवल हमें देखने को मिला। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि स्टॉक लगभग इकतीस दशमलव सात एक परसेंट हम लोग को एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से लेकर अब तक तेज़ी दिखा, दिखा चुका है। और अगर ओवरऑल एक साल की बात करते हैं, पिछले साल से लेकर अब तक, तो बहत्तर परसेंट की तेज़ी हमें इसके अंदर देखने को मिली है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि क्यू वन की अर्निंग इस कंपनी की आ चुकी है और स्टॉक के अंदर हम लोग को लगातार अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला था। पाँच दशमलव एक आठ परसेंट के आसपास तेज़ी देखने को मिली। तो अब लगातार जो है अच्छा खासा रुझान इस कंपनी के अंदर बना हुआ है। ओवरऑल दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा जो चौदह जुलाई को इस कंपनी ने अपने नतीजे डिक्लेयर किए थे और लगभग तेईस परसेंट की तेज़ी हमें नेट प्रॉफिट के अंदर देखने को मिली थी जून क्वार्टर में। नेट प्रॉफिट जो हमें यहाँ पे देखने को मिला था लगभग पाँच हज़ार एक सौ पचानवे करोड़ के आसपास, और अगर हम तुलना करते हैं पिछले साल की तो चार हज़ार दो सौ तैंतीस करोड़ के आसपास हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला था। तो देखिए प्रॉफिट हम लोग को यहाँ पे बढ़ता हुआ नजर आया था। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा कि कंपनी का रेवेन्यू भी यहाँ पे हम लोग को इंक्रीज होता हुआ नजर आया था। तो लगभग चौदह से लेकर सोलह परसेंट के आसपास हमें इसके अंदर तेज़ी देखने को मिली। तो ओवरऑल कंपनी के अंदर जो ग्रोथ इस समय दिखाई दे रही है वो पॉजिटिव है, लगातार कंपनी मजबूत होती हुई नजर आ रही है। अब देखिए बात करते हैं शेयर की, तो सोलह सौ सत्तावन रुपये के आसपास इस समय दिखाई दे रहा है, अच्छी खासी तेज़ी आपको इसके अंदर देखने को मिल रही है। यहाँ पे लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न देख लेते हैं तो स्टॉक इस समय बिल्कुल आपको ऊपरी लेवल पर देखने को मिल रहा है, लगातार तेजी का रुझान इस कंपनी के अंदर बना हुआ है। तो कहने का मतलब सिर्फ इतना सही है कि जिस तरीके की कंपनी है, जिस तरीके का रुझान इस कंपनी के अंदर एक साल, दो साल, छः महीने, दस साल, पाँच साल, कोई सा भी आप टाइम पीरियड उठाकर देख लीजिएगा, आपको अच्छी खासी तेज़ी ही इस कंपनी के अंदर देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे अगर ऐसी कंपनी से भी अगर हम पैसा नहीं कमा पा रहे हैं तो इसमें गलती स्टॉक मार्केट की नहीं है, इसमें गलती हमारी खुद की है। तो हम लोग जो है सही तरीके से रणनीति के साथ में हम काम नहीं करते हैं तो हम ऐसी कंपनियों का भी फ़ायदा नहीं उठा पा रहे हैं। ओवरऑल क्या कि खरीदारी करते वक्त आपको सिर्फ इतना ही ध्यान में रखना है कि स्टॉक के अंदर अगर गिरावट देखने को मिलेगी तब मैं क्या करूंगा, तब मेरे पास में इतने पैसे हैं कि मैं इसके अंदर और क्वांटिटी खरीद सकूं। तो अगर आप इस तैयारी के साथ में काम करते हैं तो दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि आप जब तक चाहेंगे, जब आप, जब तक आप इन्फोसिस से पैसे ईजिली कमा सकते हैं। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब करके रख लेना ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सकें। Thank you so much for watching.